Hello friends, welcome to SHOEB SIR CLASSES। तो आज हम इकोनॉमिक्स का class 10 chapter 2 sectors of the Indian economy के बारे में पढ़ेंगे। तो इकोनॉमी यानी कि हमारी अर्थव्यवस्था, अब उससे हम एक बड़े स्तर पे, लेवल पे यहाँ पे डिस्कस करेंगे इकोनॉमी के बारे में। अब इकोनॉमी से हमारे समझ में आता है कि खाली ये नहीं कि घर का सिर्फ हिसाब किताब हो गया है ना, यहाँ पे हमें जो बात करनी है वो इंडियन इकोनॉमी के बारे में बात करनी है, तो हम यहाँ पे इसको बड़े लेवल पे बात करेंगे। अब चाहे आप देख लीजिए इकोनॉमी आपकी इंडिया की हो, रशिया की हो, यूएसए की हो, कहीं भी की, कहीं की भी इकोनॉमी हो, लेकिन वो जो, अ, इकोनॉमी है वो डिवाइडेड थ्री पार्ट्स में है, क्लासीफाई थ्री पार्ट्स में ही किया गया है। तो बात करेंगे हम यहाँ पे सबसे पहले इंट्रोडक्शन की कि, अ, सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज। तो activities which are undertaken with the objective to money are called economic activities. जिनसे हम कुछ ना कुछ अर्न करते हैं उन्हें इकोनॉमिक एक्टिविटीज कहते हैं। और ये थ्री पार्ट्स में क्लासिफाई हैं, primary activity, secondary activity and tertiary activity. और ये आपने, अ, क्लास सेवेंथ एट में भी पढ़ा होगा, लेकिन इसको ब्रीफली हम यहाँ पे डिस्क्राइब करेंगे तीनों सेक्टर्स के बारे में, primary, secondary and tertiary sector. तो सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो primary sector के बारे में बात करेंगे। तो primary sector से आप क्या समझते हैं? पहला जो वर्ड आपके, अ, आ रहा है प्राइमरी, उससे हमें क्या समझ में आता है? बेस। अब, अ, किसी भी चीज को, अ, प्रोसेस करने में, बनाने में सबसे पहले हमें क्या जरूरत होती है? बेस की जरूरत होती है। तो जो भी एक्टिविटीज हम, अ, कर रहे हैं, नेचुरली प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, वो सारी एक्टिविटीज हमारी प्राइमरी एक्टिविटीज के अंदर आती है। अगर बात करें, हम एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लें कि, अ, क्रॉप्स उगाई फार्मर ने, तो वो शुगर केन ले लीजिए आप, तो शुगर केन भी क्या है, हमने प्रोड्यूस किया तो वो प्राइमरी एक्टिविटी के अंदर आया। अगर मैंने टमाटोज, अ, प्रोड्यूस किए तो वो भी प्राइमरी एक्टिविटी के अंदर आएँगे। तो जो मेन, अ, अ, नेचुरल, अ, प्रोडक्ट्स हमको ऑब्टेन हो रहे हैं वो सब प्राइमरी एक्टिविटीज के अंदर आते हैं। पिसीकल्चर, फिशिंग, अब खाली आप ये नहीं कह सकते कि जो हमें एग्रीकल्चर से मिल रहा है, एनिमल, अ, हम, अ, एनिमल्स को भी रख रहे हैं तो वो भी क्या है, प्राइमरी एक्टिविटी के अंदर आ रहा है। क्यों? क्योंकि, अ, एनिमल्स को हमने रखा और वो एनिमल्स को पा-, हमने रखने के बाद, ठीक है, जो उनका मिल्क है वो सेल हुआ, तो वो भी प्राइमरी एक्टिविटी के अंदर ही आएगा। तो प्राइमरी एक्टिविटी सेक्टर आपको समझ में आ गया और इसको इसीलिए एग्रीकल्चर सेक्टर भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि मेनली यहाँ पे जितना भी डिपेंड है हम एग्रीकल्चर पे डिपेंड है नेचर नेचर से जो हमें चीजें ऑब्टेन्ड हो रही हैं, जो प्रोडक्ट हमको ऑब्टेन्ड हो रहे हैं, वो सब primary sector के अंदर आते हैं। अब सेकंड जो हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे secondary sector के बारे में। तो secondary sector आपका पूरा जो बेस्ड है वो किस पे है? primary sector पे बेस्ड है। क्यों? क्योंकि अगर आपके पास बेस नहीं होगा तो आप उसको आगे प्रोसेस कैसे करेंगे? अब secondary sector में हम पूरा मैन्युफैक्चरिंग में आ जाएंगे, मतलब नेचुरल प्रोडक्ट्स को हम किस में चेंज कर रहे हैं, थ्रू किसके थ्रू? मशीन्स के थ्रू और मैन्युफैक्चरिंग के थ्रू हम उन्हें प्रोडक्ट में चेंज कर रहे हैं, कन्वर्ट कर रहे हैं। तो secondary sector के अंदर हम नेचुरल प्रोडक्ट को प्रोडक्ट में चेंज करने का काम करते हैं और ये किसके थ्रू करते हैं? मशीन्स के थ्रू करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग के थ्रू करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप ले लीजिए, आपने टमाटोज का भी हमने primary sector में एग्जाम्पल लिया था, तो टमाटोज से मुझे केचप बनाना है तो वो डायरेक्टली केचप तो नहीं बनेगा, तो वो आ, हम क्या करेंगे, टमाटोज को primary sector से हमें टमाटोज प्रोडक्ट मिले, उसके बाद वो secondary sector में आए, फार्मर्स से हमने लिए, वो secondary sector में आए और वहां पे वो केचप बना। अब केचप कैसे बना? मैन्युफैक्चरिंग के थ्रू, वो वहां पे जो भी लेबर वर्क हुआ, जैसे भी हुआ, मशीन्स के थ्रू वो केचप बन के तैयार हुआ। नेक्स्ट हम जो बात करेंगे वो हम बात करेंगे tertiary sector के। तो tertiary sector जो है हमारा वो किसके development में काम आता है? प्राइमरी एंड सेकेंडरी बोथ, इन दोनों की ग्रोथ और development का काम कौन करता है? tertiary sector करता है। ठीक है, यहां से हमें क्या प्रोवाइड होता है? सर्विसेज एंड गुड्स प्रोवाइड होती है। primary sector, tertiary sector दोनों हमको प्रोडक्ट प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन जो tertiary sector है वो हमको प्रोड्यूस नहीं करके देता है गुड्स, लेकिन वो हमें फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है, सर्विसेज प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो अब आप कहेंगे कि हमने एग्जाम्पल लिया था टमाटो का, कि primary sector में क्या आ गया कि टमाटो प्रोड्यूस हुए, ठीक है, फार्मर ने टमाटो प्रोड्यूस किए। secondary sector में हमने क्या देखा कि मैन्युफैक्चर होके केचप बना, लेकिन उस तक का सफर प्राइमरी से सेकेंडरी तक, यानी इन दोनों को, ये दोनों आप ये तीनों ही आपस में इंटरडिपेंड है एक दूसरे से। और कैसे है कि जब बेस होगा, अब आपको अगर घर बनाना है फॉर एग्जाम्पल, तो घर बनाने के लिए सबसे पहले आप सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर ऐसे बना लेते हैं, या उसके लिए सबसे पहले हमें बेस तैयार करना होता है, उसके बाद फिर फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर या जो भी आपको बनाना है, तो पहले हमारा बेस बनता है। सेम ऐसे ही जब primary sector को हमने बेस कहा है, इसीलिए एग्रीकल्चर सेक्टर कहा गया है क्योंकि जितनी भी चीजें हमें नेचर से ऑब्टेन्ड हो रही है। अब ये यहाँ से हमें बेस मिला, वो secondary sector में आया, वहां पे वो कन्वर्ट हुआ, नेचर से जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो कन्वर्ट होकर किस में चेंज हुए, प्रोडक्ट में चेंज हुए। और इन दोनों को चेंज करने तक के सफर में किसने साथ दिया, वो हमें tertiary sector ने साथ दिया। ठीक है, अब मैंने जो कैचअप का आपको बताया था कि टमाटोज बेस है, वो secondary sector में आए तो कैचअप बना, तो वहां प्राइमरी से सेकेंडरी में कैसे आया, जो फार्मर होगा वो थ्रू ट्रक के थ्रू या कोई भी ट्रांसपोर्ट के थ्रू उसने secondary sector तक पहुंचाया और उसके बाद वो वहां जाके मैन्युफैक्चर होके कैचअप बन के तैयार हुआ। ठीक है, तो tertiary sector इन दोनों की ग्रोथ में मदद करता है, इसीलिए इसको सर्विस सेक्टर भी कहा जाता है। तो primary sector को हम एग्रीकल्चर सेक्टर भी कहते हैं, secondary sector को हम इंडस्ट्रियल सेक्टर इसीलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे सारा मैन्युफैक्चरिंग का काम होता है, प्रोडक्ट्स चेंज होते हैं। एंड tertiary sector में, tertiary sector को हम सर्विस सेक्टर भी कहते हैं क्योंकि अब फॉर एग्जांपल फार्मर ने फार्मर ने क्रॉप्स उगाई, ठीक है, अब उसको क्रॉप्स उगाने के लिए क्या है, मान लीजिए उसको लोन की भी जरूरत हो सकती है, ठीक है, तो वो उसको कहाँ से प्रोवाइड होगा, वो फैसिलिटी उसे कहाँ से मिलेगी, tertiary sector से, थ्रू बैंक, बैंक के थ्रू। अब अगर मुझे प्राइमरी से सेकेंडरी तक कोई पहुंचाना भी है, कोई प्रोडक्ट पहुंचाना है, चेंज होना है, तो वो थ्रू ट्रांसपोर्ट के थ्रू हम tertiary sector के थ्रू, तो ये इसके एग्जाम्पल हो गए, है ना, कि थ्रू ट्रांसपोर्ट वो प्राइमरी से सेकेंडरी में जाकर के चेंज हुआ। तो सबसे बड़ा रोल tertiary sector का है इन दोनों की ग्रोथ और development में। तो इनके एग्जाम्पल्स एक बार हम देख लेते हैं। तो primary sector के एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, फिशिंग, एग्रीकल्चर, ठीक है। अब secondary sector का देख लेते हैं, शुगर, केन टू शुगर। और tertiary sector का एग्जाम्पल देख लेते हैं, बैंक, ट्रांसपोर्ट एक्सेट्रा। तो समझ में आया आपको, इतना कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा कि हमारी इकोनॉमी थ्री पार्ट्स में डिवाइड है, थ्री सेक्टर में डिवाइड है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, और तीनों का आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा तीनों सेक्टर में क्या है और कैसे ये आपस में एक दूसरे से इंटरडिपेंडेंट है। अब ये तो हमें समझ में आ गया कि ये एक दूसरे से इंटरडिपेंडेंट है, ठीक है, लेकिन अब हम इन हम इन सेक्टर्स को कंपेयर कैसे करेंगे, तीनों सेक्टर्स को कंपेयर किस तरीके से करेंगे कि भाई कौन सा सेक्टर ज्यादा काम कर रहा है, कौन सा कम काम कर रहा है। देखिए ये तो हमें पता है कि आज के टाइम में हर एक इंडिविजुअल किसी ना किसी एक्टिविटी में तो इन्वॉल्व है ही, अब चाहे वो कुछ भी ले लीजिए आप, ठीक है।
अगर कुछ भी नहीं कर रहा है तो टाइम पास तो कर ही रहा है, तो वो उसमें भी एक तरीके से इन्वॉल्व है, यानी हर इंसान किसी ना किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, ठीक है। हो सकता है कोई बहुत बड़ी कंपनी को चला रहा है, ये भी हो सकता है कोई ट्रक चला रहा है, ठीक है, ये भी हो सकता है कि कोई फार्मर है, तो यानी तीनों सेक्टर्स में कहीं ना कहीं लोग इन्वॉल्व हैं, ठीक है। तो अभी हमें जो बात करनी है वो हम नेक्स्ट टॉपिक में ये पढ़ेंगे, कंपेयरिंग द थ्री सेक्टर्स, कि कैसे हम इन तीन सेक्टर्स को कंपेयर करेंगे। तो sectors of the economy, large number of goods and services are produced, यानी कि अब आप ये देखिए कि एक छोटे से मार्कर से लेकर के और ट्रक तक बहुत कुछ नंबर ऑफ गुड्स और सर्विसेज हम कह सकते हैं कि प्रोड्यूस हो रही है और लार्ज नंबर में प्रोड्यूस हो रही है। ह्यूज एम्प्लॉयमेंट आर जनरेटेड, ठीक है। हम ह्यूज एम्प्लॉयमेंट क्यों बोल रहे हैं कि भाई लोग ज्यादा से ज्यादा अमाउंट में वर्क भी तो कर रहे हैं ना, जितने ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उतने ह्यूज अमाउंट में एम्प्लॉयमेंट भी मिल रहा है लोगों को। Third, which sector contributes what in economy, यानी इकोनॉमी में कौन सा सेक्टर किस तरीके से और कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो हमें यही यहाँ पे बोलना है। अब है comparing and calculating various sectors of economy, value is used not the quantity. आप एक छोटा सा एग्जाम्पल यही ले लीजिए कि एक सेलर है, ठीक है, उसने थाउजेंड नारियल बेचे, तो अब आपको सुनने में क्या ज्यादा लग रहा है, हजार नारियल बेचे उसने। उसने कहा कि भाई मैंने तो आज, अब आप उसके नंबर ऑफ क्वांटिटी देखिए थाउजेंड। वहीं हमने एक टेक्नोलॉजी की शॉप पे देखा कि एक कंप्यूटर का सेट है और उसका वो पूरे दिन में बस एक ही बिका है, उसके थाउजेंड उसका एक। सुनने में आपको क्या लग रहा है कि क्वांटिटी किसकी ज्यादा है, सेलर की ज्यादा है एज कंपेयर टू टेक्नोलॉजिकल जो उसकी शॉप है उससे ज्यादा। लेकिन कॉस्ट में अगर मैं वैल्यू में बात करूं तो, तो यहाँ पे ये इस क्वेट से आप ये समझिए, value is used not the quantity. अब आप ये देखिए ना कि उसके कंप्यूटर की वैल्यू तो उससे ज्यादा है ना, जो उसने पूरे दिन में थाउजेंड नारियल बेचे हैं, ठीक है, क्वांटिटी में सेलर के ज्यादा है, बट कंपेयर करें तो कंप्यूटर की जो वैल्यू है वो उससे ज्यादा है। तो हमें यही कंपेयर करने का तरीका क्या है कि हमको क्या करना है, जो फाइनल गुड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उसकी वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे, ना कि जो इंटरमीडिएट गुड्स हैं हमें उनको कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो अब एक छोटा सा एग्जांपल आप और ले लीजिए कि आपने बिस्किट खाया, ठीक है, अब उस बिस्किट को कहाँ से लिया, कहाँ से आया वो, किससे बना, मान लीजिए वीट से बना, ठीक है। अब वो वीट कहाँ से आया, वो हमें एग्रीकल्चर से मिला, मतलब फार्मर से, खेती से मिला, तो वो क्या था, primary sector था। तो मैं आपको बिस्किट खाने से मतलब है ना, आप जब शॉपकीपर से खरीदते हैं कि भाई दस रुपए का बिस्किट है, लेकिन उसके पीछे जो लेबर लगी होगी या जो पूरा पैकेज, पैकिंग चार्जेस होगा उसका, या जो भी फिलिंग हुआ होगा, जैसे भी वो हुआ, वो उस सब का चार्जेस तो हमने न-, हमें नहीं देना है ना। हमें जो फाइनल गुड, अ, प्रोड्यूस होकर के आया है, हमें उसकी वैल्यू को देखना है, ना कि इंटरमीडिएट गुड्स को, अ, देखना है कि उसमें कितना लगा है। तो इसमें हमने यही समझा, not every good that is produce and sold needs to be counted, यानी हर एक गुड जो भी हमने, अ, प्रोड्यूस किया है या सोल्ड किया है उसको काउंट नहीं करना है। The value of only final goods and services can are to be included. जो फाइनल गुड्स और सर्विसेज हैं उसी की वैल्यू को हम काउंट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। सो, आपका last point, value of intermediate goods and services are not to be included and calculated. जो मैंने आपको अभी बताया था कि इंटरमीडिएट गुड्स को हम कैलकुलेट नहीं करते हैं, हम सिर्फ फाइनल गुड्स को जो प्रोड्यूस किए हैं उसकी वैल्यू को काउंट करते हैं। तो because the value of intermediate goods and services are already in final goods and services, क्योंकि जो भी आपने, मान लीजिए आपने एक एलोवेरा जेल खरीदा, तो जो उसका फाइनल कॉस्ट होगा हंड्रेड रुपीज है, तो आपको शॉपकीपर को हंड्रेड रुपीज ही देना है ना। अब आप उससे ये थोड़ी पूछते हैं कि भाई इसमें कितना एलोवेरा लगा था, कितने, अ, जो केमिकल्स या जो भी यूज्ड हुए हैं वो कितने लगे हैं, या आपका फैक्ट्री से यहाँ तक लाने का ट्रांसपोर्ट का कितना खर्च हुआ, लेबर चार्जेस क्या था, पूरा कन्वर्ट करने के प्रोसेस में मतलब कितना चार्जेस आपका, चार्जेस मेकिंग, वो सब उसके अंदर इंक्लूड होकर जो फाइनल प्रोडक्ट बन के तैयार होता है उसका, अ, वैल्यू वो आपको बताते हैं और वही उतना आप उनको दे करके आते हैं। तो इससे आप इस, इस बात से आपको समझ में ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि इंटरमीडिएट गुड्स और सर्विसेज को हम काउंट कैलकुलेट नहीं करते हैं, हम सिर्फ फाइनल प्रोडक्ट्स को उसकी वैल्यू को काउंट करते हैं। तो अब हमारा जो नेक्स्ट, अ, टॉपिक है वो है जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ठीक है, अब जीडीपी से रिलेटेड आपके को कहीं ना कहीं कैसा भी कोई ना कोई एक क्वेश्चन तो आना है, या तो वो फिल इन द ब्लैंक्स की फॉर्म में आएगा, ट्रू फॉल्स की फॉर्म में हो सकता है, या हो सकता है कि आपको जीडीपी डिफाइन करना हो, आपको बस कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि जीडीपी क्या है। तो जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि the value of final goods and services produce in each sector. आपके थ्री सेक्टर्स हैं, primary, tertiary and sec-, uh, secondary and tertiary. ठीक है, तो in each sector during a particular year, यानी पूरा एक साल के अंदर आपने इन तीनों सेक्टर्स में जो भी प्रोड्यूस किया है उनकी फाइनल वैल्यूज को हम जब ऐड करते हैं तो उसे GDP बोलते हैं। Particular year provides the total production of the sector for that year. तो अगर आपको डिफाइन करना है GDP, अब आप कैसे करेंगे? The sum of production in three sectors gives what. जो भी तीनों सेक्टर को प्लस करके सम करके सबकी फाइनल, तीनों सेक्टर कुछ ना कुछ तो प्रोड्यूस कर रहे हैं, कुछ ना कुछ तो हमें दे रहे हैं, तो उन सबकी फाइनल वैल्यू को ऐड करेंगे हम और उसको ऐड मतलब पूरे साल भर का, ठीक है, हमने ऐड किया तीनों सेक्टर्स को और उस कंट्री के उसी को हमने क्या बोला है, GDP. एक एग्जाम्पल भी चाहें तो आप ले सकते हैं, जैसे मैंगोज का ले लीजिए कि हमें मैंगो शेक बनाना है, तो मैंगोज यहाँ पे क्या हो गए, primary sector के अंदर आ गए, ठीक है, मैंगोज प्रोड्यूस हुए। अब हाँ, वो मैंगोज secondary sector तक कैसे पहुंचे, थ्रू द tertiary sector. तो सारे सेक्टर्स का अपना अपना काम है ना, ठीक है। तो tertiary sector ने क्या हेल्प किया कि primary sector से उसको सेकेंडरी तक पहुंचाया। मैनु मतलब मैंगो शेक बनाना है तो उसको मैंगो शेक में कन्वर्ट करने के लिए। अब secondary sector में जितने भी इंटरमीडिएट गुड्स थे, आपका मिल्क हुआ, शुगर हुआ, वो पूरा बन करके तैयार हुआ। देन फाइनल आपको क्या मैंगो शेक मिलके बन के तैयार हो गया, यानी कि कंज्यूम किया आपने। तो पूरे साल भर में सेम ऐसे ही ये हम बताएंगे कि पूरे साल भर में जो हमने कंज्यूम किया है इन दैट ईयर, इन तीनों सेक्टर्स से इनकी फाइनल वैल्यू को ऐड करके उसको हमने GDP कहा है। तो अभी आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया GDP क्या है। अब GDP को मेजर कैसे करेंगे? अगर हम बात करें मेजर करने की तो GDP मेजर कैसे होगा? अब ये कोई छोटा मोटा इकोनॉमी तो है नहीं कि हम इसको मेजर कर लें। GDP एक तरीके से क्या है, हमारे कंट्री की इकोनॉमी ही तो है जिसको हम ऐड कर रहे हैं। तो घर का तो कोई हिसाब किताब नहीं है कि आपने एक पेपर पे लिया और इसको मेजर कर दिया, और ना ही आपको ऐसी कोई एग्जैक्ट वैल्यू पता होंगी, क्योंकि हर एक स्टेट और कंट्री का आप कह सकते हैं, हर कंट्री का किस तरीके से मेजर किया जाता है, ईच स्टेट और जितने भी हमारी यूनियन टेरिटरीज है, ठीक है, तो उनको मेजर करने के लिए एग्जैक्ट ये फिर काम कौन करता है, जो हमारी सेंट्रल मिनिस्ट्री है, गवर्नमेंट है, वो उस चीज को क्या कर रही है, आपको एग्जैक्ट सारे डाटा को कलेक्ट करेगा, ठीक है, जितने भी स्टेट्स हैं वहां के डाटा को वो कलेक्ट करेंगे और उनको कलेक्ट करने के बाद वो उसको पूरा फाइनलाइज करके, उसको पूरा देख करके आपको जो ये काम GDP मेजर करने का मिनिस्ट्री का है, ठीक है, with the help of various government departments of the Indian states and union territories. यही मैंने आपको बताया, collects information relating to the volume of goods and services, कि कितना पूरे आ, साल में प्रोड्यूस हुए हैं गुड्स एंड सर्विसेज, और उसके बाद उसको वो कैलकुलेट करने का काम सेंट्रल मिनिस्ट्री का है। Thank you.
तो इस वीडियो का ये फर्स्ट पार्ट हम फिनिश कर चुके हैं, इसका सेकंड पार्ट हम सेकंड वीडियो में लेकर आएंगे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thank you.